चुनावी चंदे के रूप में भारतीय जनता पार्टी को दस हजार करोड़ रुपए से ज्यादा मिले हैं। ये पैसा किसका है, देश को जानना चाहिए। लेकिन नरेंद्र मोदी की सरकार यानी भारतीय जनता पार्टी सुप्रीम कोर्ट में कहती है कि देश की जनता को ये जानने का हक और अधिकार नहीं है। नमस्कार, मेरा नाम है NAVEEN KUMAR NANDAN और आप देख रहे हैं national dastak। ये तमाम जो पार्टियां हैं, समाजवादी पार्टी हो, भारतीय जनता पार्टी हो, बहुजन समाज पार्टी हो, आरजेडी हो, आरएलडी हो, तमाम जो पार्टियां हैं, इनके पास पैसा कहां से आता है, पैसा कौन देता है, कांग्रेस पार्टी को फंडिंग कौन से लोग करते हैं, कौन से बिजनेसमैन हैं या फिर कौन से लोग हैं, गरीब जनता है, पैसा कहां से आता है, जवाब तो देना चाहिए। लेकिन आज सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हो रही थी और नरेंद्र मोदी की पार्टी ने कहा सुप्रीम कोर्ट में देश की जनता को जानने का अधिकार नहीं है, electoral bond के जरिए किसके पास कहां से पैसा आ रहा है, यानी इनका इनकम सोर्स क्या है। देखिए, दैनिक भास्कर एक आर्टिकल लिखता है, जनता को पार्टियों का इनकम सोर्स जानने का अधिकार नहीं, electoral bond पर केंद्र ने SC से कहा इसकी मौजूदा अधिकारों का उल्लंघन नहीं करती। electoral bond के तहत राजनीतिक पार्टियों को मिलने वाले चंदे को सार्वजनिक बनाने की मांग करने वाली याचिका पर अटॉर्नी जनरल आर वेंकटरमनी ने रविवार को अपने विचार रखे। उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में कहा कि संविधान ने नागरिकों को इन फंड्स का सोर्स जानने का मौलिक अधिकार नहीं दिया है। उन्होंने कोर्ट को चेतावनी दी कि electoral bond को रेगुलेट करने की पॉलिसी डोमेन में ना आए। अरे भैया क्यों ना आए, बताइए तो सही। भारतीय जनता पार्टी के पास, कांग्रेस पार्टी के पास कहां से पैसा आ रहा है, कौन से लोग पैसे दे रहे हैं? क्या आप लोग भी पार्टियों को पैसा देते हैं? आप लोग पार्टियों को पैसा तभी देंगे जब उन पार्टियों से आपको राजनीतिक लाभ लेना होगा, और जब जो प्राइवेट कंपनियां हैं वे लोग पार्टियों को फंड करेंगे तो क्या कंपनियां जो हैं उनके पास दिमाग नहीं है? वे लोग इन पार्टियों को पैसा क्यों देंगे? जाहिर सी बात है कंपनियों को सरकार से, पार्टियों से कुछ काम करवाना होगा, और काम कैसे करवाना होगा? इलीगल काम करवाना है, लीगल काम करवाना है, या लीगल काम को आसानी से करवा लेना है, ये आपको जानना और समझना होगा। लेकिन जो खबर है वो खबर मैं आपको बता रहा हूं। रविवार को उन्होंने कहा कि नागरिकों को ये अधिकार तो है कि वे उम्मीदवारों की क्रिमिनल हिस्ट्री जानें, लेकिन इसका यह मतलब नहीं कि उन्हें पार्टियों की इनकम और पैसों के सोर्स जानने का अधिकार है। मैं वही फिर कह रहा हूं, क्यों नहीं जानने का अधिकार है? दरअसल 31 अक्टूबर को सुप्रीम कोर्ट में सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ की अध्यक्षता वाली पांच जजों की संविधान पीठ इलेक्टोरल बॉन्ड मामले की सुनवाई करेगी। इसमें justice Sanjiv Khanna, justice B R Gavai, justice J B Pardiwala और जस्टिस मनोज मिश्रा शामिल हैं। वेंकटरमनी ने कहा कि स्कीम किसी भी व्यक्ति के मौजूदा अधिकारों का उल्लंघन नहीं करती है। साथ ही स्कीम डोनर्स को पहचान उजागर ना करने की सुविधा भी देती है। एक क्लीन मनी के डोनेशन को बढ़ावा देता है। इससे डोनर अपने टैक्स के दायित्व जानेगा। अब आप ऐसे बहुत सिंपल शब्दों में समझिए कि कांग्रेस पार्टी आरोप लगाती है भारतीय जनता पार्टी के ऊपर, अडानी के ऊपर, अंबानी के ऊपर। कांग्रेस पार्टी यही कहती है कि अडानी जो है, अडानी जितना बोलते हैं, अडानी जितना चाहते हैं, उतना ही हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बोलते हैं। अडानी के घर पर कभी सी सीबीआई, ईडी, आईटी की टीम नहीं पहुंचती। पता है क्यों? क्योंकि कांग्रेस का आरोप है कि ज्यादा से ज्यादा पैसा अडानी गलत तरीके से कमाते हैं और इसके बाद जो पैसा होता है उसका कुछ हिस्सा भारतीय जनता पार्टी को डोनेशन के तौर पर अडानी समूह देता है, गौतम अडानी देते हैं। और इसीलिए बीजेपी नहीं चाहती कि अडानी कितना रुपया या अंबानी कितना रुपया या कोई कंपनी वाला, फैक्ट्री वाला कितना रुपया भारतीय जनता पार्टी के खाते में डाल रहा है, कितना रुपया दे रहा है, ये देश की जनता ना जाने। अगर देश की जनता जान जाएगी तो देश की जनता समझ जाएगी कि बहुत बड़ा खेल चल रहा है। दस हजार से ज्यादा करोड़ रुपए जो बीजेपी के खाते में आए, बीजेपी को चंदे के रूप में मिला, वो पैसा किसका है? क्या आपने डोनेशन दिया भारतीय जनता पार्टी को? क्या आपके माता पिता, आपके चाचा ताऊ, दादा दादी, नानी, बेटा बेटी, आप लोगों ने भारतीय जनता पार्टी को डोनेशन के तौर पर आपने पैसा दिया, चंदे के रूप में दिया? नहीं दिया होगा, मुझे पता है। लेकिन भारतीय जनता पार्टी खाते में इतने रुपए कहां से आए, किसने दिए? और सुप्रीम कोर्ट में इसीलिए पूरे मामले की सुनवाई 31 अक्टूबर को हो रही है। और अगर सुप्रीम कोर्ट फैसला सुना देता है तो ये समझ लीजिए कि बहुत बड़ा जो नेक्सस है, भ्रष्टाचार आप बोल सकते हैं, उसका खुलासा हो सकता है। अगर सुप्रीम कोर्ट कह देता है कि पार्टियों को बताना होगा किन किन लोगों ने कितना कितना रुपया किस किस माध्यम से राजनीतिक पार्टियों को दिया है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी इकलौती देश की ऐसी पार्टी है जिसके पास इस वक्त सबसे ज्यादा रुपया है। ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये हिंदुस्तान की रिपोर्ट कह रही है। आप देखिए, हिंदुस्तान ने बाकायदा जो है खबर की है, लिखा है हिंदुस्तान ने एसोसिएशन ऑफ डेमोक्रेटिक रिफॉर्म्स यानी एडीआर की रिपोर्ट के अनुसार भारतीय जनता पार्टी भाजपा को, गौर कीजिएगा, भारतीय जनता पार्टी यानी भाजपा को 2016 से 2022 के बीच सबसे अधिक चंदा मिला है, सबसे ज्यादा चंदा मिला है बीजेपी को। केंद्र की सत्ताधारी पार्टी द्वारा घोषित चंदा अन्य सभी राष्ट्रीय दलों द्वारा घोषित चंदे से तीन गुना से भी अधिक है। आप सोचिए, वित्त वर्ष 2016-17 और 2021-22 के बीच बीजेपी ने सबसे अधिक दस हजार एक सौ बाईस दशमलव जीरो तीन एक करोड़ रुपए का चंदा घोषित किया था, यानी दस हजार एक सौ बाईस करोड़ रुपए चंदे के रूप में बीजेपी को मिला है। और इसीलिए बीजेपी कह रही है चंदे की बात ना की जाए तो साहब ज्यादा ही बेहतर है। स्वाति मिश्रा लिखती हैं, हर किसी की फंडिंग पर नजर रखने वाली सरकार जनता को पार्टियों की फंडिंग के बारे में बताना नहीं चाहती। सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में कहा है कि जनता को राजनीतिक पार्टियों को मिलने वाले चंदे के बारे में जानने का अधिकार नहीं है। इलेक्टोरल बॉन्ड से लेकर पीएम केयर फंड तक ना जाने क्यों सरकार जनता को कुछ भी जानने नहीं देना चाहती, जबकि पारदर्शिता लोकतंत्र को और मजबूत करती है। आरटीआई कार्यकर्ता बताते हैं कि पिछले कुछ सालों में सूचना के अधिकार के तहत कोई जानकारी मांगे जाने पर बहाने बनाकर सूचना देने से इनकार करने के मामले भी बहुत तेजी से बढ़ते जा रहे हैं। अब आप सोचिए, और वहीं जो है कि राहुल गांधी का बयान सामने आया। राहुल गांधी ने कहा, दिल्ली में हमारी सरकार बनते ही अडानी का पैसा भी गरीबों में बांट दूंगा। यानी अडानी का जो अकूत संपत्ति है उस धन को गरीबों में बांटने का काम राहुल गांधी करेंगे अगर राहुल गांधी सत्ता में आते हैं तो। यानी राहुल गांधी का एक बहुत बड़ा मास्टर स्ट्रोक अब तक का माना जा रहा है। लेकिन देश की जनता कैसे भरोसा करे, क्योंकि नरेंद्र मोदी ने भी कहा था कि जब मैं सत्ता में आऊंगा पंद्रह पंद्रह लाख हर एक भारतीय के खाते में पहुंच जाएगा।
यानी हर एक भारतीय लखपति हो जाएगा। उसका क्या हुआ? कुछ नहीं हुआ। लेकिन सवाल अभी भी बरकरार है कि नरेंद्र मोदी जी, जेपी नड्डा साहब, आप लोग बताइए, ये जो दस हजार एक सौ बाईस करोड़ रुपए आए हैं, किन किन लोगों ने आपको चंदा दिया है? क्योंकि संजय सिंह जब राज्यसभा में कहते हैं मोदी अडानी भाई भाई देश बेच के खाई मलाई, और पूछते हैं संजय सिंह कि बीस हजार करोड़ का क्या हुआ, किसका पैसा था, कहाँ गया, कोई जवाब नहीं देता और उसके बदले में इनाम दिया जाता संजय सिंह को। संजय सिंह को राज्यसभा से निलंबित कर दिया जाता है और अब तो इस वक्त संजय सिंह जेल में बंद है, दिल्ली की तिहाड़ जेल में संजय सिंह बंद हैं। लेकिन आप सोचिए कि भारतीय जनता पार्टी क्यों नहीं चाहती, क्यों नहीं चाहती कि पता चले कि कौन सा व्यक्ति कितना रुपया चुनावी चंदा बीजेपी को दे रहा है। और बीजेपी पता है अगर सच बाहर आ गया तो जनता जागरूक हो जाएगी और एक बड़े भ्रष्टाचार का खुलासा हो सकता है कि एक दो चार व्यक्ति ही भारतीय जनता पार्टी को करोड़ों में चंदे के रूप में पैसे क्यों दे रहे हैं। फिलहाल पूरी वीडियो पर आप लोग हमें अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। धन्यवाद।
national dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो national dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। national dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।